हाय गाइज, मेरा नाम है RITURAJ SINGH एंड गाइज आप लोग का जिस तरीके से सपोर्ट आया है उसके लिए बहुत बहुत थैंक यू। सो गाइज आज की इस video में हम बात करने वाले हैं, आपको पूरा जो प्रोसेस है वो बताने वाले हैं कि आप अपना application form without any mistake कैसे फिलअप कर सकते हैं। इससे पहले आप लोग का जो सपोर्ट आया मेरे वीडियो इस पर काफ़ी अच्छा रहा है, उसके लिए बहुत बहुत थैंक यू। और आप प्लेलिस्ट को भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर चेकआउट कर सकते हैं। आपके एप्लीकेशन फॉर्म की या जो लास्ट डेट थी वो मैंने ऑलरेडी बता दिया है, तो वो यानी कि 9 से लेकर 12 के बीच में आप अपना मई सेशन का जो एप्लीकेशन फॉर्म है वो फिलअप कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डायरेक्ट लिंक दिया गया है, जैसे ही आप क्लिक करेंगे न्यू रजिस्ट्रेशन पे आएंगे तो आपके जो स्क्रीन है उस पर कुछ ऐसा इंटरफेस नज़र आएगा। यहाँ पे आपकी फ़ीस दी गई है। सो दोस्त, और video में आगे बढ़ने से पहले यार आप लोग अगर टेलीग्राम ग्रुप और आपके अगर कोई क्वेश्चन होते हैं जो इस video में नहीं कवर हो पाते हैं, कोई प्रॉब्लम हो जाती है, तो आप हमें Instagram पे डीएम कर सकते हैं। आपको स्क्रीन पे आईडी दोनों दिख रही है, ठीक है। आपकी जो फीस है वो आपकी 650 होने वाली है ओबीसी, ईडब्ल्यूएस और जनरल कैंडिडेट की, मेल कैंडिडेट की, बाकी सबका 325 लगने वाला है, ठीक है। फिर जैसे ही आप स्क्रीन को थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करेंगे तो आपको कुछ ऐसा यहाँ पे कुछ आपके यहाँ डिटेल वगैरह दी गई हैं, आपके जो बेसिकली, अ, डॉक्यूमेंट्स है उससे रिलेटेड। तो आपको सिंपल सा यहाँ पे I accept पे क्लिक करना है, उसके बाद आपको सबमिट कर देना है, आगे बढ़ जाना है, ठीक है। उसके बाद आपके स्क्रीन पे कुछ ऐसा इंटरफेस नज़र आएगा। तो यहाँ पे आपको अपना candidate name, father name, mother name, अपना जो डेट ऑफ बर्थ, आपका क्लास 10 के मार्कशीट या फिर आपका जो आधार कार्ड पे है तो वही यहाँ पे फिलअप करना है। आलतू फालतू इधर उधर की चीज़ें नहीं फिलअप करनी है, क्योंकि ये आपका counselling के टाइम पे, एडमिशन के टाइम पे सेम यही ऑफिशियली होने वाला है। तो आप जो भी अपना यहाँ पे डिटेल फिलअप करेंगे, एड्रेस वगैरह, वो सभी आपका आधार कार्ड से मैच होना बहुत ही नेसेसरी है। तो यहाँ पे आपको अपना जो प्रेजेंट एड्रेस है वो आपको फिलअप करना होगा। एंड उसके बाद नीचे परमानेंट एड्रेस पे यहाँ पे आपको सेम एज प्रेजेंट एड्रेस पे, यानी कि जो बॉक्स है यहाँ पे आपको टिक कर देना है। अब इस बॉक्स पे टिक करने के बाद जो ऊपर की डिटेल्स है वो ऑटोमेटिक परमानेंट एड्रेस में फिलअप हो जाएंगी। तो इससे आपको फिर से फिलअप नहीं करना होगा, आपकी जो एफर्ट है वो थोड़ी सी यहाँ पे बच जाएगी, ठीक है। एंड उसके बाद आपको स्क्रॉल डाउन करने के बाद इसके नीचे आ जाना है। जैसे ही अगर आप ये सभी चीज़ें फिलअप कर सकते हैं उसके बाद, ठीक है, जैसे ही कर देंगे उसके बाद आपको यहाँ पे एक स्ट्रॉन्ग पासवर्ड क्रिएट करना होगा। तो आपको अपने अकॉर्डिंग जो भी स्ट्रॉन्ग पासवर्ड लगे वो आप क्रिएट कर लीजिएगा। और इसके बाद आपको यहाँ पे अपना जो सिक्योरिटी यहाँ पे दिया गया है पिन, वो डालने के बाद सबमिट पे क्लिक करने करते ही आपके स्क्रीन पे कुछ ऐसा आएगा। इसके बाद आपको यहाँ पे क्लोज पे टिक करना है। उसके बाद यहाँ पे बेसिकली आपको like my name, father name, mother name, date of birth, gender, address, ये सभी पे टिक कर देना है। मोबाइल और जो ईमेल आईडी है ये आपका counselling के टाइम पे भी ऑफिशियल इन्फॉर्मेशन, मैसेजेस, ईमेल सभी आपके इसी नंबर ईमेल पे आएंगे, तो इसको बहुत ही संभाल कर रखना है क्योंकि मेरे साथ धोखा हुआ था, तो आप लोग प्लीज़ ऐसा गलती मत करना। उसके बाद आपको यहाँ पे I agree पे क्लिक करना है, उसके बाद फाइनल सबमिट पे क्लिक कर देना है, तो आपकी जो रजिस्ट्रेशन है वो समाप्त हो जाती है। अब आपको अपना एप्लीकेशन फॉर्म फिलअप करना होगा, यहाँ पे यस पे क्लिक करेंगे। उसके बाद जो आपकी नेक्स्ट स्टेप है वो आ जाती है एप्लीकेशन फॉर्म। अब यहाँ पे आपको अपना एप्लीकेशन फॉर्म कंप्लीट करना होगा गाइज। यहाँ पे सिंपली नीचे थोड़ा सा जैसे ही ये अपली कंप्लीट पे क्लिक करते हैं तो आपके स्क्रीन पे कुछ अगला जो यहाँ पे स्क्रीन पे देख पा रहे होंगे, ठीक है, इस टाइप का कुछ इंटरफेस आएगा। अब यहाँ पे एक ध्यान देने वाली बात है यार कि जो स्टूडेंट अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए या फिर अपने ड्रीम यूनिवर्सिटी का या फिर कॉलेज का नाम कमेंट सेक्शन में नहीं लिखे यार, तो प्लीज़ लिख देना, कमेंट कर देना, बहुत अच्छा लगता है, ठीक है। तो इसके बाद यहाँ पे आपको सेम डिटेल्स जो ऊपर फिलअप किए होंगे वो यहाँ पे आपको मिल जाएगी। इसके साथ साथ आपको यहाँ पे कैटेगरी, आपकी जो नेशनलिटी है, अगर आप कहीं से कोचिंग वगैरह ले रहे हो, पी डब्ल्यू डी कैंडिडेट हो, डायबिटिक के पेशेंट हो, या फिर जो आपकी प्लेस ऑफ रेजिडेंस है, तो ये सभी आपको बहुत ही यहाँ से केयरफुली फिलअप कर लेना है, ठीक है। ये जैसे ही आप फिलअप कर देते हैं फिर आपको यहाँ पे अप्लाई मे सेशन पे क्लिक करना होगा, इस बॉक्स पे आपको केवल टिक करना है। उसके बाद आपको जो भी मीडियम है एग्ज़ाम की जिस भी लैंग्वेज में देना चाहते हैं वो करने के बाद आपको यहाँ पे अपना एग्ज़ाम सेंटर्स पे अपनी जो स्टेट है उसको सेलेक्ट करना है। उसके बाद डिस्ट्रिक्ट यानी कि जो आपकी सिटी है उसको सेलेक्ट करना है, वो आप यहाँ पे सर्च करके कर सकते हैं। उसके बाद आपकी जो एजुकेशनल डिटेल्स है, यानी कि आपने टेंथ कहाँ से पास किया है, कितनी परसेंटेज हैं, स्कूल कौन सा नेम है, बोर्ड क्या है, आपकी कितनी परसेंटेज आई है, तो ये सभी चीज़ें आपको यहाँ पे करेक्टली फिलअप कर देनी है। आप जैसे जैसे ऑप्शन पे क्लिक करते जाएंगे आपके पास सिंपल सा जो भी आपकी बेसिकली बोर्ड वगैरह का नेम वगैरह है ये सभी आपको यहाँ पे डाल देना है। उसके बाद आपके पेरेंट्स का जो इनकम डिटेल्स है उसकी यहाँ पे इंफॉर्मेशन थोड़ी सी सबमिट करनी होगी। अब पेरेंट्स के लाइक आपका जो ऑक्यूपेशन, अगर आप कोई गवर्नमेंट एम्प्लॉई हैं या फिर जो भी है बेसिकली एग्रीकल्चर से बिलोंग करते हैं, जो भी है बेसिकली, और उनकी जो क्वालिफिकेशंस है मैट्रिक या फिर जो भी ग्रेजुएशन या फिर जो भी आईआईटी या फिर एमबीबीएस जो कुछ भी हो, वो आपको सिंपली यहाँ पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे सिंपल सा सबमिट पे क्लिक करना है। अब जैसे ही आप सबमिट पे क्लिक कर देते हैं तो फिर से आपको यहाँ पे एक बार कन्फर्मेशन एनटीए मांगेगा कि क्या दोस्त जो आपने इन्फॉर्मेशन यहाँ पे फिलअप किया है वो सब सही है, तो आप एनटीए को बताओगे हाँ यार मैंने तो सेम ही जो चीज़ें फिलअप किया वो एकदम करेक्ट है। तो यहाँ पे I agree पे क्लिक कीजिए, फिर यहाँ पे यस पे करके सबमिट मार दीजिए। फिर आपके स्क्रीन पे जो अगला स्टेप आएगा वो आएगा आपका डॉक्यूमेंट्स, फ़ोटो, सिग्नेचर, ये सभी अपलोड करने का। तो यहाँ पे आपको फिर अपना जो प्रोसीड पे है उस पर क्लिक करना है। उसके बाद आपको यहाँ पे अपना जो भी डिटेल्स है वो आपको यहाँ पे अपलोड करना होगा। अब यार प्लीज़ आप लोगों से रिक्वेस्ट है यार कि प्लीज़ इस video को अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करना, ठीक है। अब यहाँ पे आपको अपना फ़ोटोग्राफ जो साइज़ है वो टेन से लेकर दो सौ केबी के बीच में होनी चाहिए। उसके बाद अगर सिग्नेचर की बात करें तो चार से तीस और जो आपकी कैटेगरी सर्टिफिकेट है वो सेंट्रल की ही रहेगी, जैसा कि आपको ऑलरेडी पता होगा। तो ये सभी चीज़ें पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट हैं तो उसकी सर्टिफिकेट अपने जो फाइल है वहाँ से सेलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पे सबमिट पे क्लिक कर देना है। उसके बाद आपके स्क्रीन पे कुछ ऐसा इंटरफेस नज़र आएगा, आपकी फ़ोटो, सर्टिफिकेट और सिग्नेचर वगैरह शो हो जाएगी। फिर आपको यहाँ पे सेल्फ वेरीफाई करना होगा। सेल्फ वेरीफाई करने के बाद यहाँ पे जो टिक बॉक्स है उस पर आपको टिक कर देना है। उसके बाद आपको नीचे दिख रहा होगा पेमेंट का ऑप्शन। अब यहाँ पे आपको पेमेंट करना होगा छः सौ पचास रुपये या फिर तीन सौ पच्चीस रुपये अगर आप इंडिया से हैं तो। पेमेंट आप अपने debit card, Paytm, UPI, Google Pay, PhonePe, Amazon Pay कहीं से भी कर सकते हैं। इसके लिए एंटी आपने आपको एकदम फ्री कर रखा है, तो आपको जो भी सुविधाजनक लगे, जो भी आपको इजी लगे, वहाँ से आप कर सकते हैं। करने के बाद आपका जो कंफर्मेशन पेज है कुछ इस टाइप का खुल जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे आपकी पूरी डिटेल्स शो हो जाएगी। इस डिटेल्स को, इस जो कंफर्मेशन पेज है इसको आपको डाउनलोड करके रख लेना है, क्योंकि ये आपके एग्जामिनेशन सेंटर और आपकी जो counselling है जोसा की, उसमें एडमिशन के टाइम पे बहुत ही काम आएगी, ठीक है दोस्त। तो इसको आपको रख लेना है। एंड गाइज अगर आपके कोई क्वेश्चन क्वेरीज हैं या तो आप हमें कमेंट बॉक्स में या फिर हमें Instagram पे डीएम कर सकते हो, आपको पूरा रिप्लाई दिया जाएगा, हेल्प किया जाएगा आपके counselling admission तक। और एडमिट कार्ड पे मैंने ऑलरेडी video बना रखी है, तो प्लेलिस्ट को जाकर चेकआउट कर सकते हैं चैनल पे। I hope कि आपको ये video काफ़ी अच्छी लगी होगी यार, तो प्लीज़ video को लाइक करना, दोस्तों के साथ शेयर कर देना, ठीक है यार, क्योंकि यार आप लोग के डिमांड पे मैंने ये फिर से video क्रिएट किया है। और टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लेना Students Buzz सर्च करके। So guys all the best for your exam. कोई भी दिक्कत होती है यार कमेंट कर लेना या फिर Instagram पे डीएम कर लेना, आपको पूरा सपोर्ट दिया जाएगा। Thanks for watching this video and good luck.